सदन के भीतर pappu yadav ने जय बिहार कह के ये बता दिया कि अब हम पूरे बिहार की बात करेंगे। हम ये बताएंगे कि बिहार की नाकामियां क्या-क्या है, बिहार में कितनी फैक्ट्रियां बंद पड़ी हैं और केंद्र सरकार चाहे तो उसे चालू करा सकती है। pappu yadav ये बता रहे थे कि प्रणाम बिहार का मतलब होता है पूरे बिहार की बात करना। हमने पहले ही बताया था कि अब सदन के भीतर जो बिहार के सांसद गए हुए हैं विपक्ष के तरफ से, उसमें से सबसे ज्यादा आवाज उठाने वाला कौन है। इसमें पहले नंबर पर pappu yadav का नाम था और शपथ लेते समय pappu yadav ने यह बता दिया कि हाँ, मैं बिहार की बात करूंगा। pappu yadav ने पहले प्रणाम पूर्णिया कहा, उसके बाद प्रणाम बिहार कहा और बिहार कहते हुए बड़े गर्व से उन्होंने बिहार की विशेष राज दर्जे की मांग रख दी। और जब उन्होंने मांग रखी तो भाजपा के एक सांसद उसमें कूद पड़े और उन्होंने उसमें हस्तक्षेप किया, तो pappu yadav ने कड़े शब्दों में उनको जवाब भी दे दिया। pappu yadav ने यह तक कह दिया कि आप हमें ना सिखाइए, हम चार बार निर्दलीय सांसद चुनकर आए हैं और छठे बार शपथ ले रहे हैं, दो बार पार्टी की तरफ से और चार बार निर्दलीय सांसद बने हैं, तो आप हमें मत सिखाइए, आप किसी की कृपा से सांसद बनते हैं, हम अकेले लड़ते हैं और सांसद बन जाते हैं। और उसके बाद pappu yadav जिस तरीके से सदन के भीतर दम भर रहे थे, वो बता रहे थे कि चाहे कुछ भी हो जाए, हम चट्टान की तरह नरेंद्र मोदी के सामने खड़े रहेंगे, हम बिहार की समस्याओं को पटल पर रखेंगे और ये बताएंगे कि बिहार में समस्या कितनी है, बिहार में किस तरीके से पुल ढह जा रहा है, बिहार में बेरोजगारी कितनी है, बिहार की शिक्षा व्यवस्था का दुर्दशा क्या है। और टी शर्ट पर रीनीट लिखकर pappu yadav ने यह भी बताया कि नीट में धांधली हुआ है और इसको लेकर पहल भी बड़ी होनी चाहिए। pappu yadav कल शपथ लेने पहुंचे, निर्दलीय पूर्णिया से सांसद, और जब उन्होंने शपथ लिया उस वक्त बिहार के विशेष राज के दर्जे की मांग रखी और इस मांग के रखते ही बवाल शुरू हो गया। बवाल इस कदर हुआ कि संसद टीवी से pappu yadav के वीडियो को हटा दिया गया, उस वीडियो को जिसमें pappu yadav ने अपनी बातों को रखा था। pappu yadav के सिर्फ उस क्लिप को रखा गया है जिसमें वो शपथ ले रहे हैं, उस क्लिप को हटा दिया गया जिसमें pappu yadav बिहार के विशेष राज दर्जे की मांग रख रहे थे, या फिर जिसमें वो भाजपा के सांसद को समझा रहे थे कि आप हमें ना समझाइए कि हमें करना क्या है। pappu yadav की ये सादगी भारतीय जनता पार्टी को खूब खलेगी। भारतीय जनता पार्टी सोचेगी कि इस बार महंगा पड़ेगा, इस बार सदन में सोच समझकर बोलना पड़ेगा क्योंकि सामने pappu yadav बैठा है। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.